तमश्कार में रूपा बुद्धी राजा, मैं चरुकार रीडर, वास्त्व एक्सपर्ट और निम्रोलोजिस्ट हूँ बात करते हैं रिशव राशी की और दो हजार चौविस की सब जानना चाहते हैं दो हजार चौविस हमारे लिए क्या लेकिया रहा है रिशव राशी वालों आपके लिए भी दो हजार चौविस बहुत कुछ लेकर आ रहा है मैं बात करूँगी एपरिल तक और फिर बात करूँगी एपरिल से आगे महीने का राशी फल तो आप मेरे साथ देखते ही हैं और जुड़े रही है मेरे साथ तांकी आप हर मंत का भी राशी फल देख सकें सबसे पहले बात करेंगे हम रिशव राशी रिशव राशी आपका जो एपरिल तक का समय है वो राहू आपके लाब स्थान में बैठा हुआ है तो ये बहुत अच्छी बात है कि आपको कहीं न कहीं लाब मिलता हुआ इस पूरे साल दिखाई देगा न्यू प्रॉपर्टी बन सकती है नए काम बन सकते है आए भी बढ़ती हुई नजर आएगी आएक के साथ साथ आपकी यात्राएं काफी होंगी जिन लोगों की शादी नहीं हुई वो भी इस साल शादी के योग उनके बनते हैं और जो चीजें बड़े टाइम से लटक रही थी दीरे हो रही थी उसमें भी प्रोग्रस देखने को मिलेगी लेकिन आपरिल का बाद का जो समय है व्रिशव राशी वालों आपके हस्बेंड को लेकर कुछ खटपट हो सकती है कोई प्रोपटी को लेकर विवाद हो सकता है किसी चीज को लेकर कुछ न कुछ आपको सोच विचार हो सकता है इस वाद का आप ध्यान रखिए लेकिन कोई ऐसे बड़ी बात नहीं है आपके चीजें सुलजने से निप्टाने से चीजें काफी हद तक निपटती हुई मुझे नजार आती है आपको इस महीने क्या करना है आपको राहू की शांती कराने की जरूरत है राहू के दान कराने की जरूरत है भेरो की पूजा करना भेरो का जिसे कहते हैं दान करना या भेरो मंदर जाना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा तो यह था आप लोगों के लिए वरिशव राशी वाला दो हजार चौबिस कैसा रहेगा यह मैंने बताया अगर आपको मेरा राशी फल अच्छा लगा लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए कामेंट्स में जैम आता दी जरूरी की धन्यवाद